भीकमांगते थे नरेंद्र मोदी। nei अलोग से चिसान नहीं यह अंडोलन में भी एक किरें थी किसान नहीं है। इस वृति इराणी केरी कह रही थी कि ये मवाली हैं ये तो मुठी बर हैं जो भी इस सरकार के खिलाफ खड़ा होगा वो खालिस्तानी है वो पाकिस्तानी है देश को बंद करके तानाशाही के बेडियों में जकड कर देश को नहीं चलाया जा सकता है तो आम जंता तो मुर्दा हो चुकी है इस देश क ये तो अंग्रेजो को भी इनों ने सहा और इस तालाशा मोधी को भी सहेंगे किसान मरसरीज और गारी में क्यों नहीं घूमेगा भाई ये दुरभागी की बात है कि सरकार चाहती है कि इस देश का किसान फटे हाल रहे बदहाल रहे कोई मोधी के साथ नहीं है इवियम मोधी के साथ है जिस दिन इवियम खतम हो जाएगा उस दिन मोधी भी खतम हो जाएंगे वश्कार मैं नूर्जा और आप देख रहे हैं जनित अवास किसानों को लगबग 10 दिन हो चुके हैं उनके सडक पर बैठे हुए और जो अभी तक है सरकारों ने उनकी मांग जो है नहीं मांगी है नहीं मानी है चौथी बैटक के बाद भी किसानों ने इंकार कर दिया है कि हमें सबी फसलों पर MSP चाहिए उसके बाद इस चीज़ पर बातशीत करने के लिए मारसाद मौजूद है अतुल तरिफाटी जी सर क्या कहेंगे जिस तरीके से चौथी बैठक के बाद भी किसानों ने मना कर दिया है तो क्या किस तरीके से जो सरकार है किस तरीके से सुनी जाए उनकी नहीं बात हम क्यों करें अब बात करने का क्या फाइदा है आप मुझे बताईए एक तरफ हमारे किसान शहीद हो रहे हैं और इस सरकार से बात करें ये शोभा नहीं देता है ये शोभा नहीं देता है कि एक तरफ आप हमारे किसानों को शहीद करो, हमारे उपर आसू गैस के गोले बरसाओ, और ये उम्मीद करो कि हम जो है, वो सरकार से बात करें, भाय के माहूल में, हिंसा के बाहूल में, आतंक के माहूल में, किसान कत्ताई बात नहीं करें, हिंसा जो है, वो किसान भढ़का रहे हैं सरकार नहीं भढ़का रही है रास्ता रोका है हम तो करें झुल्ली आना चाहते है क्यों डर रही है यह सरकार क्या मंशा ऑफीर से ट्रैक्टर से जो है तब ही तो रहा है आप लोगय को दह captures ट्रैक्टर का इस्तेमाल tभी होगा जब हमारे बीच में बेरिकेटिंग लगाई जाएंगे ट्रेक्टर का इस्तेमाल तभी होगा जब कटीले तार लगाई जाएंगे जब कॉंक्रीट की दिवाल लगाई जाएगी तो हाथ से तो तोड़ोगे नहीं आप दिवाल को तो यह सरकार हमें मजबूर कर रही है ट्रेक्टर आगे लाने के लिए हिंसात्मक होने के लिए उकसाया जा रहा है हम जब आप ट्रेक्टर लेके आएंगे तो आप लोग को ऐसे ही रोका जाएंगे कि ट्रैक्टर के सामने वो अगर बिना हर्थियार के आएंगे तो आप लोग उगरवादी हो जाएंगे जो चन्डीगर में जो बात कर रहे हैं किर्षी मंत्री से उगरवादी लोग थे पहले तो यह मंट्षा पहले आप खतल करे शरकार पहले तो हम हमाई साथ तो वही सुलूख हो रहा है तो इस भाई के माहौल में कैसे बात हो सकता भाई पहले तो यह सरकार हमें किसान माने और अभी इसने पिछले आंदोलन से सीख नहीं लिए मेरी बेहन पिछले आंदोलन में भी कह रहा थी कि किसान नहीं है यह इस वृती इरानी कह र तो लोक सभा के चुनलब नजदीग आते किसां जो इस अधर्डीस नागरिक कर रहा है वह कौन लोगा मन्हें चुन और उनके घुल के उनकि लिए पीजिय की सरकार जिम्मेदार है किसान किस तरीके से बात्चीत कर रहे थे वह महिला को आप और भी देखिए ना वीडियो किस तरीके से बड़े बुज़ुर्गों के साथ क्या इस देश के यही संसकार है उनकी वज़े से आम जनता को तकलीफ हो रही है ना उनकी वज़े से पूरे रास्ते बंध हो चुके है तो इसे तरीके से चीज़े नजर आएंगी फिर आम जनता को तो महंगाई से भी तकलीफ है आम जनता को तो जमीन कबजा हो रहा है उससे भी दिक्कत है युवाओं को जनता तो मुर्दा हो चुकी है इस देश की, आज आप जिस देश में एक चोथाई जनता जो है भुकमरी से मर रही है, पाच करोड महिलाएं जो है अनीमिया से पीडित हो, जिस देश में हर तीसरा बच्चा को पोशित पैदा हो रहा है, जहां पर स्वास्त विवस्था खतम ह चुकी है लगातार रूपिया गिर रहा है देश की अर्थविवस्था धौस्त हो चुकी है उस देश में कौन आवाज उठा रहा है उस देश में किसान ही तो आवाज उठा रहा है एक्टिविस्टों के उपर गोली चलवा दोगे उनको मुकदमा लगा के बंद कर दोगे तो जनता के ऊपर थोप रहे हैं जिस दिन EVM खतम हो जाएगा उस दिन मोदी भी खतम हो जाएंगे आप इस बात को समझे और कोई जनता इनसे खुश नहीं है आज महंगाई से जनता मर रही है करा रही है यह गोदी मीडिया की भाशा मत बोलिए कि सब चंगासी है अच्छे दिन अच्छ दिन ke naj्ई जब इस देश के किसान को MSP मिलेगा जब यह जैसी महिलाएं सुरक्षित होंगी जब आप जैसे महिलाओं उस्क्राव मिलेगा उस देश में खुशाली आएगी देश को बंद करकर तानाशाहिं की बेडियों में जकडकर देश को नहीं चलाया जा सकता है और किसान बिल्कुल अग्रसर है दिल्ली आएगा अपनी बांगों को मनवाएगा अभी तक दिल्ली नहीं आये हैं लेकिन जो दिल्ली की जनता उनको तकलीफ होना पहले सी स्टार्ट हो चुकि उनकी वज़े से बैरीगेटिंग किस तरीके से सडकों पर कर दी गई में पूरी दुनिया बंद थी तो इस देश के अनदाता ने ही जमीन का सीना चीर कर अन उगा कर इस देश का जो है बचाने का काम किया था घरों में रोटी पहुंचाने का काम इस देश का किसानों ने किया था और जो इसेंशल सर्विसेश चालू थी कोविड में वो सिर्फ किसानों की चालू थी बाकि सारा इस देश का तो इस इस जो कम से कम रोटी का तो बदला मत निकालो यार और फिर वही अन्य दाता जब उगरवादी होते हैं तो जैसे पहले किसान अनोलन में दिखाता लाल के लिए पर अपना जंडा लगा देते हैं ने उगरवादी कहा है किसान आप किस मानसिक्ता से ग्रसे कर रहे हैं वो लोग पत्थर बाजी हो रही है कौन पत्थर बाजी कर रहा है वीडियो वारे आपने वीडियो नहीं देखिये क्या क्यों नहीं यह सरकार उनको पकड़ के कारवाई कर रही है पत्थर बाज तो किसान होई ले सकता है वो किसान नहीं है जो लाल के लिए पर हुआ वो किसानों नहीं किया वो इन्हीं के दीप सिदू नहीं किया है इसी दंगे कौन भड़काता है दंगे किसान भड़का रहा है कि सरकारे दंगे कराती है और इस इस सरकार का तो चेहरा सामपरदाइख है, मुसल्मान विरोदी है आप आप यह कहां चिपा है? आप मोदी जी की वीडियो नहीं देखिए dopo सुनिये पूरी दुनिया में यह बात फैल चुकी है कि नरेंद्र मोदी की सरकार मुसल्मान विरोदी है साम प्रदाइक है, कमिनल है, जो भी सरकार के खिलाफ खड़ा होगा, फाकिस्तानी है. शाहीन बाग के लोग के खड़े हुए तो वो देशद्रोही हो गए, इस देश के पहलवान खड़े हुए तो वो हातंगवादी हो गए, किसान खड़े हुए तो वो आतंगवादी हो गए जो भी इनसे नौजवान सवाल पूछता है तो वो जो है देशद्रोही हो जाता है आज मैं पूछ रहा हूँ जो 60 लाख बच्चे जिनका पेपर लीक हो गया आज तो वो लकनव में और इलाहबाद में प्रदर्शन कर रहे हैं बनारस हिंदू उन्वस्ति का चातर देशद्रोही है इलाबाद उन्वस्ति का चातर देशद्रोही है अपनी रोजगार का मांग करने वाला चातर देशद्रोही है आप बताओ ये जो योगी आदितिनात जो कहते हैं कि बहुत जो है कड़े नेता है कैसे पेपर लिख हो जा रहा है ये पेपर लिख क्यों हो रहा है जब ये सरकार इस देश में हिंदू खत्रे में नहीं है इस देश के युवाओं की जवानी खत्रे में है इस देश के युव गारी में क्यों नहीं गूमेगा भाई तुम्हारे लिए मर्शरी जो है वो तुम्हारे लग्जरी और सूपका होगा हम तो मसली से भी हम के जाता है तो हमा हम मैटरिलिस्टिक लोग नहीं है हम अपने मेहनत का कमाते हैं तो मर्सरीज में घूमते हैं ठीक है यह दुर्भागी की बात है कि सरकार चाहती है कि इस देश का किसान फटे हाल रहे बदहाल रहे मरते हाल रहे तलवार ना लेके आए ट्रेक्टर ना लेके स तो चाहते हैं किसान मरता रहे तो चाहते हैं किसान का जो पिक्टर ऑवरॉल बनाया गया है कि किसान जो है बदहाल है फटे हाल है कुर्टे फटे हुए है घर में खाने को रोटी नहीं है मर रहे हैं, यही नरेंद्र मोदी चाहते हैं इसलिये उनको जलन हो रही है किसानों का मर्शरीज देखकर, किसानों का एसी देखकर, किसानों का गाड़ी देखकर देश को मॉंत्री कहता है ये क्या cooperate से पहचानो ये कौन लोग है ये किसान नहीं है यह मुठी भर लोग है, तो यह शर्म और दुर्भागी की बात है, हमने ही नरेंद्र मोधी को सत्ता को सर्वोच शिखर पर बैठाये था, तो बिल्कुल तकलीफ होगी, जब हमारी बात नहीं सुनी जाएगी, जब हमारी मांगो को नहीं माना जाएगा, तो बिल्कुल हमें त करके पूछिए कि क्या सूर्तेहाल हैं तो आप समझिए हम पीडित हैं हमें उकसाया न जाए और अगर हमसे उकसाया जाएगा हमको तो हम भी टकराने से पीछे नहीं हटेंगे हम यहीं कहेंगे अंतुमें इस दमनकारी सरकार से कि आओ देखें इस भारत में कौन बी बड़ा बलिदानी है किसके धमनी में खून किसके धमनी में पानी है अगर हमारी मांगों को नहीं माना गया तो आने वाले समय में आंदोलन और उग्र होगा नहीं मानी जाती है तो और जोश में ये लोग सरकार के सामने आएंगे और अपनी मांगे इस बढ़ मनवा के रहेंगे किसी तोर पर जो है किसानों नहीं कह दिया है कि हम अपना हक ले के जाएंगे उसके बाद जो पूरी बाचीत पर इस पे आपकी कह रहा है मैं कमेंट बॉक में जरूर बताएगा धन्यवाद